अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपके साथ ज़बरदस्त रेस्टोरेंट स्टाइल इजी pasta की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और साथ में pasta के कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी जिससे आप सही pasta चूज़ कर सको और pasta बनाने और खाने का जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाए।
तो आज की इस pasta की वीडियो में रेसिपी के साथ साथ आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि pasta को किस तरह से बॉईल करना है और किस तरह से उसको बनाना है जिससे कि आपके जो pasta का रिजल्ट है वो बेस्ट है।
तो देखिए, सही pasta जो होता है वो ऐसे येलो कलर का सूजी और गेहूं से बना होता है, मतलब ड्रम बीट और सेमोलिना से बना होता है। और जो मैदा का pasta होता है जब हम उसको बॉईल करते हैं तो वो एकदम क्लाउडी क्लाउडी सा हो जाता है। तो ऐसे आप समझ पा रहे होंगे कि कौन सी क्वालिटी का pasta अच्छा होता है। तो बस आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कौन सा pasta हमें चूज़ करना चाहिए, किस क्वालिटी का लेना चाहिए। तो देखिए, यहाँ पर मैंने pasta का जो पैकेट है वो ओपन कर लिया है और यहाँ पर मैं देखिए आपको दिखाना चाहूँगी, आप इसकी आवाज़ सुनकर ही आपको पता लग रहा होगा, एकदम प्लास्टिक जैसी आवाज़ आती है कि ये सूजी से बना हुआ pasta है, जो कि हमारे बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है। और ये जो सारे गुण है ये मुझे मिला है डिसानो के पास्ता लीशियस के पैकेट में। तो यहाँ पर मैंने देखिए ये पेने pasta लिया है। अब इसको करना है हमें बॉयल। तो यहाँ पर मैंने एक पैन रख लिया है और इसमें हमने चार कप पानी ऐड कर लेना है। पानी में हमें बॉयल आने देना है। तो देखिए फ्लेम को हमने हाई कर दिया है, पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया है। और दूसरी साइड पे हमने यहाँ पर टमाटरों को बॉईल कर लेना है क्योंकि हमें red sauce pasta बनाना है। और देखिए इसकी जो आइज़ है ऊपर की वो निकाल देंगे, इसको रिमूव कर देंगे। हमने इसकी जो आइज़ है वो निकाल दी है। अब इसमें बीच में देखिए कट लगा लेंगे, इस तरह से आप कट लगा लीजिए, जब जिससे कि हम बॉईल करेंगे तो अच्छी तरीके से ये अंदर से भी बॉईल हो जाएंगे। अब एक पैन में हमने पानी ले लिया है और इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। फ्लेम को ऑन कर लें और बॉईल होने दें। अब यहाँ पर देखिए जो हमने pasta के लिए पानी को बॉईल करने के लिए रखा हुआ था उसमें भी बॉईल आने लगा है। वन टीस्पून नमक ऐड कर दिया है, one table spoon oil add कर दिया है और यहाँ पर हम दो कप डिसानो का pasta इसमें ऐड कर देंगे। और pasta को हमने तेरह मिनट बॉईल करना है। पैकेट के पीछे भी आपको ये टाइमर दिया गया है, टाइम बताया गया है कि आप इसको तेरह मिनट के लिए बॉईल कीजिए। ये देखिए एकदम क्लियर पानी है इस तरह से और एकदम खिला खिला pasta देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा, परफेक्टली ये कुकड हुआ है। तो तेरह मिनट हमने इसको बॉईल कर लिया। यहाँ पर मैं आपको कट कर कर भी दिखाना चाहूँगी। तो देखिए pasta पूरी तरह से नहीं पकना चाहिए, हल्का सा अल्दांते होना चाहिए। अल्दांते एक इटालियन टर्म होती है, इसका मतलब है हल्का सा कच्चा होना, मतलब कि 90% तक जब हम इसको खाएं तो हल्की सी वाइट आनी चाहिए। बस इसको हमने स्ट्रेन करना है।
तो देखिए pasta तेरह मिनट ही हमने कुक किया है, ओवर कुक नहीं हुआ है, एकदम खिला खिला pasta बना है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। तो बस ये सारी खूबियाँ इस pasta, डिसानो के pasta के अंदर हैं। और अब इसको देखिए हमने थोड़ा सा ठंडा पानी ऐड कर लिया है, मतलब रूम टेम्परेचर पर पानी ऐड कर लीजिए ताकि जो pasta का कुकिंग प्रोसेस है वो भी रुक जाए। बस इसको साइड करेंगे। अब यहाँ पर red sauce pasta बना रहे हैं क्योंकि ये इसके लिए हमने टमाटर बॉईल किए थे। टमाटर बॉईल हो चुके हैं, छः से सात मिनट हमने बॉईल कर लिया था। अब इसको एक बोल में निकाल लेंगे और इसकी जो स्किन है वो निकाल देंगे। देखिए pasta को बहुत तरीके से बनाया जाता है, बट पेने pasta जो है वो red sauce pasta, red sauce के साथ ही बेस्ट बनता है। अब यहाँ पर मिक्सी जार लिया, इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। टमाटर को ठंडा कर लीजिए और इसका एक फाइन पेस्ट बना दीजिए। ये देखिए इस तरह की प्यूरी होने चाहिए। अब एक पैन रख लिया है, यहाँ पर मैंने ऑलिव ऑयल ऐड किया है तीन से चार टेबल स्पून, क्योंकि pasta ऑलिव ऑयल के साथ ही बेस्ट बनता है। अब यहाँ पर ऐड करेंगे हम गार्लिक। तो यहाँ पर देखिए छः से सात गार्लिक के क्लोव्स लिए हैं, उसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। इसको हल्का सा आठ से दस सेकंड के लिए कुक करना है, ओवर कुक नहीं करना है, वरना जो pasta का फ्लेवर है वो ख़राब हो जाएगा। देखिए आठ आठ से दस सेकंड हो चुके हैं। अब यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था बारीक चॉप कर कर, ये भी ऐड कर देंगे। ये भी दस से बारह सेकंड के लिए पका लीजिए इस तरह से। और फ्लेम को यहाँ पर हमने मीडियम रखा हुआ है। अब इसमें हमने जो प्योरी बनाई है वो ऐड कर देंगे टमाटर की। और अब ऐड करना है हमें देखिए इसमें वन फोर्थ कप पानी। तो यहाँ पर हमने मिक्सी जार में डालकर पानी ऐड कर लिया है इसमें इस तरह से। और नमक ऐड करेंगे हाफ टी स्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितना भी आप खाना पसंद करते हो। One teaspoon chilli flakes add कर देंगे और वन टेबल स्पून यहाँ पर हमने ऑरिगेनो ऐड करना है। Two tablespoon tomato ketchup. Tomato ketchup की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और वन टीस्पून कुटी हुई फ्रेश काली मिर्च ये ऐड कर देंगे। और टू टीस्पून यहाँ पर हमने चीनी ऐड करनी है। एकदम बैलेंस बन आ, बन जाएगा चीनी डालने से इसका। अब देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है। अब कलर के लिए यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास साबुत है तो आप जब टमाटर बॉईल करें ना उसमें ही साबुत लाल मिर्च चार से पाँच पीसेज ऐड कर दें और वो भी बॉईल कर लें और टमाटरों के साथ पीस लें, तो इसमें पाउडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पर जो सॉस है हमारी वो इस तरह से पक जाए, जब इस तरह से ऑयल सेपरेट होने लगे, देखिए ये परफेक्टली पक चुकी है। तो अब इसमें ऐड करना है मैं आधा चीज़ क्यूब ले लिया है हमने प्रोसेस चीज़ का, और इसको हमने ग्रेट कर कर इसमें ऐड कर देना। ये ऑप्शनल है, आप चाहें स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए हमने अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लिया है और ये हमारी रेड सॉस बनकर तैयार हो चुकी है, परफेक्ट बनी है। तो बस अब इसमें हमने pasta ऐड करना है।
तो देखिए यहाँ पर हमने pasta ऐड कर दिया, एकदम खिला खिला pasta है, ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं है, ये देख सकते हैं आप। अच्छे से इसको सॉस के साथ मिक्स कीजिए। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, रेस्टोरेंट से भी बढ़िया है, तो ट्राई ज़रूर कीजिए। और अब इसमें ऐड करना है हमें देखिए पानी चार से पाँच टेबल स्पून, जिस जिसमें हमने pasta बॉईल किया था वही पानी निकाल कर रखा हुआ था pasta वाला, तो वही पानी हमने इसमें पाँच टेबल स्पून ऐड कर दिया है, जिससे कि जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो परफेक्ट हो जाए। ये देखिए बस दो मिनट पकाना है, दो से तीन मिनट, क्योंकि ग्रेवी हमारी ऑलरेडी पकी हुई है, pasta हमारा पका हुआ है। बस अच्छे से इसको मिक्स करना है, दो से तीन मिनट पकाइए और ये लीजिए आपका मज़ेदार रेस्टोरेंट वाला पेने pasta red sauce pasta बनकर तैयार हो चुका है। बस सर्व करेंगे। ये देखिए तो यहाँ पर सर्व मैं चीज़ डालकर इसमें सर्व करूँगी। ये देखिए पहले एक लेयर लगाएंगे, उसके बाद इसमें चीज़ ग्रेट कर कर डालेंगे, उसके बाद इसकी दूसरी लेयर लगाएंगे। एकदम रेस्टोरेंट वाला आ, मतलब परफेक्ट दिखना चाहिए, उस तरह से हम इसको सर्व करेंगे। ऊपर से ढेर सारा इसमें चीज़ ऐड कीजिए इस तरह से ग्रेट कर कर। यहाँ पर मैंने प्रोसेस चीज़ का यूज़ किया है, आप चाहें मोज़रेला का भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं दिखाना चाहूँगी, ये देखिए, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बच्चों के लिए एकदम हेल्दी है क्योंकि ये सूजी और गेहूं से बना हुआ है। अक्सर बच्चे मैदा का खाते हैं जो कि नुकसान करता है, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।